नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। Doubtnut की इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अमित और बच्चा मैं हूं आपका सोशल साइंस का टीचर। बच्चा पार्टी, जैसा कि हमने एक अध्याय शुरू किया था, उस अध्याय का नाम क्या था? तो उस अध्याय का नाम था भाई फ्रांसीसी क्रांति। इसका आज हम करेंगे लेक्चर नंबर थ्री। और भाई इस चैप्टर में हमने अब तक बहुत सारी चीज़ों के बारे में जान लिया है। और फ्रांसीसी क्रांति की मैं बात करूं तो एक ऐसा अध्याय है जो इतिहास की जान है, ठीक है ना। आपकी नाइन्थ क्लास की जो इतिहास है, सबसे ज़्यादा जो प्रश्न आते हैं वो इससे आते हैं, और वो जो नाजी वाला आपका अध्याय है उससे, इन दोनों चैप्टर से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं, तो बहुत ही ध्यान से पढ़ना है। अब तक हमने दो लेक्चर पढ़े हैं और हमने काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बात की है। तो एक भाई जो साल है, साल कौन सा है? सत्रह सौ नवासी, ठीक है ना। सत्रह सौ नवासी साल ये याद रखना है, क्योंकि ये जो इस साल जो हुआ था इसने सब कुछ बदल के रख दिया, सिर्फ फ्रांस में ही नहीं पूरी दुनिया में। अब भाई French Revolution यानी कि हमारी जो फ्रांसीसी क्रांति है, इसे पढ़ना जरूरी क्यों है? ठीक है, एक प्रश्न ये भी आता है कि भाई जो फ्रांसीसी क्रांति है इसे पढ़ना इतना महत्वपूर्ण क्यों है? तो मैंने आपको बताया था, याद करो पहला वाला जो लेक्चर है, अगर जो बच्चे नए देख रहे हैं, ठीक है ना, पहली बार चैनल पर आए हैं, उनसे सबसे पहले मैं ये बोलूंगा पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और भाई कुछ जो नए बच्चे आए हैं सीधे टपक गए हैं लेक्चर नंबर तीन पे, उनसे मैं ये बोलूंगा पहले क्या करो आप, पहले जाओ और जाके लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू देखो, उसके बाद ये जो लेक्चर है वो बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो भाई पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया था, क्या बताया था भाई, फ्रांसीसी क्रांति इतना जरूरी क्यों है, सिर्फ फ्रांस के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए, क्योंकि भाई इसने एक उदाहरण दिया था पूरी दुनिया को कि भाई अगर हमारे देश में बदलाव आ सकता है तो पूरी दुनिया में बदलाव आ सकता है। तो भाई आज से डेढ़ सौ दो सौ साल पहले की हम बात करूं, इसी टाइम पीरियड की अगर हम बात करूं तो यहां पे क्या था, यहां पे जो राजा रजवाड़े हुआ करते थे, इनका क्या हुआ करता था, इनका इनका ही हुक्म चला करता था, ठीक है ना, राजा रजवाड़ों का ही हुक्म चला करता था। तो भाई यही रूल करते थे और ये अपनी मनमानी ढंग से रूल किया करते थे। तो वहीं अगर मैं फ्रांस की बात करूं, थोड़ा सा रिवीजन करवा रहा हूं, जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद हम आगे जो हमारे नए टॉपिक्स हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो भाई होता यह है कि भाई सत्रह सौ नवासी में जो जनता होती है भड़क जाती है, और भड़क क्यों जाती है? तो भाई भड़क जाती है जो उनके किंग होते हैं, उनके जो राजा होते हैं लुई सिक्सटीन, लुई सोलहवें जो होते हैं, उन पे जनता भड़क जाती है। और भाई क्रांति शब्द की मैं बात करूं, मैंने आपको बताया था क्रांति का मतलब क्या होता है, क्रांति का मतलब होता है परिवर्तन, बदलाव लाना। अब बदलाव यहां पे किसका चाहती थी जनता, तो यहां पे राजा का बदलाव चाहती थी, राजा को यहां पे हटाना चाहती थी। किसे हटाना चाहती थी? तो लुई सोलहवें को हटाना चाहती थी। क्यों हटाना चाहती थी? तो भाई अगर मैं बात करूं लुई सोलहवें की, तो ये बहुत ही ज्यादा शैतान टाइप के थे, आप बोल सकते हो बहुत ही निरंकुश थे। निरंकुश क्यों थे? ये जो शब्द है निरंकुश, ठीक है ना, ये जो शब्द है निरंकुश, ये आपका आपके चैप्टर में यूज हुआ है ये, ये शब्द बार बार यूज। निरंकुश का मतलब क्या होता है? जिसपे कोई अंकुश ना लगा सके, जिसपे कोई रोक ना लगा सके, आप अपनी मनमानी ढंग से जो भी काम कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या हुआ? इसके मतलब ये हुआ कि आप भी क्या हो, निरंकुश हो, ठीक है ना। तो यहां पे जो जनता थी वो एक निरंकुश राजा से परेशान थी, जिसका नाम था लुई सोलहवां। ये मन चाहे जैसा चाहे जैसा चाहे नियम कानून बनाता था, मन चाहे वैसे कर लगाता था। तो इससे क्या हो, होता था? इससे ये होता था जो गरीब जनता है उसे काफी दुख पहुंचता था, ठीक है, उसे काफी तकलीफ होती थी। क्यों होती थी तकलीफ? यहां पे एक रीजन क्या था तकलीफ का कि भाई उस टाइम पे जो फ्रांस की, ठीक है, फ्रांस की जो सोसाइटी थी, फ्रांस का जो क्या बोल सकते हो आप सामाजिक तबका जो था वो तीन हिस्सों में डिवाइड था। तीन हिस्से कौन से थे भाई उसके? तो एक था प्रथम, एक था द्वितीय और एक था तृतीय। प्रथम स्टेट, द्वितीय स्टेट और तृतीय स्टेट। इसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया है, लेक्चर नंबर वन में ही बताया था। तो भाई प्रथम और द्वितीय जो स्टेट था उसे टैक्स में छूट थी, और बचा हुआ तृतीय स्टेट जो था उसे टैक्स पे करना पड़ता था। किसको भाई? जो राजा जी हैं उन्हें, ठीक है ना। तृतीय स्टेट को कर देना पड़ता था राजा को। अब यहां पे दिक्कत वाली बात क्या थी? दिक्कत वाली बात यह थी जो तीसरा वर्ग था वो नब्बे प्रतिशत था। पूरे फ्रांस की जो जन, जितनी भी जनता थी, जितना भी यहाँ पे जो पॉपुलेशन थी फ्रांस की, उसका नब्बे प्रतिशत क्या था? उसका नब्बे प्रतिशत जो था वो तृतीय वर्ग से था। अब यहाँ पे होता क्या है भाई, अब यहाँ पे जितने भी कर लगाए जा रहे थे वो तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो राजा जी होते हैं ये कर बढ़ाना शुरू कर देते हैं। जो आर्थिक स्थिति होती है वो फ्रांस की बिल्कुल ठीक नहीं होती, ठीक है ना। मैं अभी रिवीजन करवा रहा हूं तो ध्यान से सुनते रहना, ठीक है ना, दो चार मिनट में हो जाएगा ये। तो यहाँ पे क्या होता है, जो फ्रांस की आर्थिक स्थिति होती है बिल्कुल भी ठीक नहीं होती। क्यों ठीक नहीं होती भाई? तो यहाँ पे जो राजा जी होते हैं, ठीक है ना, जब ये नए नए राजा बने होते हैं ना तो इनकी तिजोरी जो होती है बिल्कुल खाली मिलती है इन्हें। अब होता यह है कि जब तिजोरी खाली मिलती है, पैसा गया कहाँ? तो देखो इन्होंने एक तो युद्धों में लड़ने में पैसा लगा दिया था, युद्ध इतने सारे युद्ध लड़े कि इनकी तिजोरी खाली हो गई। ऊपर से क्या हुआ भाई, इनके जो भाई इनके दादा परदादा जी थे वो शान और शौकत की जिंदगी जिया करते थे, उसमें पूरी दौलत लुटा दी, ठीक है। अब और तीसरा रीजन बोला जाता है कि भाई जब अमेरिका को आजादी किसने दिलवाई है, तो अमेरिका को आजादी भी फ्रांस ने ही दिलवाई है, तो उसे आजाद करवाने में फ्रांस, फ्रांस का बहुत सारा पैसा खर्च हुआ, इसकी वजह से इनसे इन पे क्या हुआ, दस बिलियन लिवरे का इन पे जो कर्ज था वो चढ़ जाता है, ठीक है ना। तो ऐसे करके क्या होता है, ऐसे करके भाई इन पे इतना कर्जा चढ़ जाता है, क्या करते हैं ये, फिर ये टैक्स बढ़ा देते हैं, बहुत ज्यादा टैक्स बढ़ा देते हैं। अब भाई टैक्स तो बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पे होता क्या है, यहाँ पे जो जनता होती है बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। अब फिर हमने दूसरे लेक्चर में क्या पढ़ा, थोड़ा सा कनेक्ट करना, थोड़ा सा चीजों को जोड़ने की कोशिश करना, तब चीजें समझ में आएंगी। अब मैंने फिर दूसरे चैप्टर में हमारी कहानी कहां आ गई, हमने मध्यम वर्ग के लोगों के बारे में बात की, ठीक है ना। ये कहानी वही चल रही है, थोड़े से इसके अलग अलग पार्ट हैं, तो थोड़ा सा जोड़ने की कोशिश करो। अब हमने बात की मध्यम वर्ग की। अब मध्यम वर्ग कौन था भाई, तो मैंने तीन स्टेट की बात की थी ना, प्रथम, द्वितीय, तृतीय। तो तृतीय स्टेट में जो थोड़े से अमीर थे, होता है ना, एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली होती है, फिर मिडिल मिडिल क्लास होती है। तो तृतीय स्टेट में गरीबों में थोड़े से जो अमीर हो गए थे, ठीक है ना, कैसे अमीर हुए थे? तो भाई व्यापार करके, ठीक है ना, कुछ पढ़ लिख गए थे तो नौकरियां करते थे, किसके अंडर में? राजाओं के अंडर में। तो ऐसे लोगों को बोला गया मिडिल क्लास। जैसे हम आप क्या हैं, मिडिल क्लास है भाई, हम पे मर्सिडीज नहीं है, ऑडी नहीं है भाई, हमारी बड़ी बड़ी हमारे पास वो नहीं है, महल वगैरह नहीं है कोई रहने के लिए, ठीक है ना। हम गरीब भी नहीं है भाई, ऐसा तो भी ऐसा भी नहीं है कि हम झोपड़पट्टी में रहते हैं, भीख मांगते हैं, इतने भी नहीं है भाई, तीन टाइम का खाना मिल जाता है, हम स्कूल जा रहे हैं, ठीक है ना, पापा जी जॉब करते हैं, ये सारी चीजें। तो हम कौन हुए? तो हम मध्यम वर्ग से ही तो हुए ना, मिडिल क्लास फैमिली बोलते हैं ना, तो वही लोग थे। अब भाई ये जो लोग थे ये काफी पढ़ लिख गए थे, तो इन्हें गलत और सही में जो अंतर था वो बहुत अच्छे से पता था। और उस टाइम क्या था, उस टाइम बहुत सारे जो प्रभावशाली लोग थे वो भी उभरने लगे, ठीक है ना, इनकी जो किताबें थी वो लोग पढ़ने लगे, और ये किसे पढ़ाते थे, ये जो अनपढ़ लोग थे उन्हें भी इन्फ्लुएंस करने लगे, इन्हें भी प्रभावित करने लगे ये सारी चीजें। तो इससे होता क्या है, लोगों के अंदर सही क्या है और गलत क्या है उसमें लोगों को फर्क समझ में आने लगा और लोगों ने बगावत कर दी। ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी, ठीक है ना, पहले और दूसरे लेक्चर में। फिर हमने ये भी देखा कि भाई जो ईस्टेट जनरल होता है, जब थोड़ा प्रेशर ज्यादा आता है किस पे भाई, लुई सोलहवें पे, तो ये ईस्टेट जनरल की मीटिंग बुला लेते हैं। पिछले सौ डेढ़ सौ साल में जो मीटिंग थी इसे कभी नहीं बुलाया गया था। तो भाई इसके बाद क्या होता है, उसके बाद एक वोटिंग होती है। अब यहाँ पे वोटिंग का भी अलग सिस्टम था, मैंने बताया था आपको, ठीक है ना, सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं। अगर आपने लेक्चर नंबर वन और टू नहीं देखा है तो पहले प्लीज जाके उसे देखिए, ठीक है ना। और भाई सबसे पहले मैं ये बोलूंगा कि भाई जो बच्चे नए आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है ना। तो इतनी सारी चीजें हमने पढ़ ली, ठीक है। अच्छा, अब आज की बात कर लेते हैं थोड़ा सा। आज हम क्या अध्ययन करेंगे, तो आज हम जानेंगे भाई संवैधानिक राजतंत्र। भाई संवैधानिक राजतंत्र होता क्या है, ये बहुत जरूरी है, इसे फाइव स्टार रेटिंग दे दो क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा प्रश्न आते हैं इस टॉपिक से, ठीक है। और दूसरा क्या है, तो दूसरा है पुरुष और नागरिक अधिकार घोषणा पत्र। भाई क्या अधिकार थे इनके, पुरुषों के क्या अधिकार थे, कैसे अधिकार दिए गए थे, क्या सच में फ्रांस में आप बोल सकते हो समानता आई थी, सच में आई थी, उस वो आप डिसाइड करोगे। मैं आपसे पूछूंगा, आप बताओगे समानता थी या नहीं थी, वो सब आप ही बताओगे, ठीक है। और तीसरा टॉपिक क्या है, तीसरा है राजतंत्र का उन्मूल और गणतंत्र की स्थापना। यह बहुत ही प्यारा टॉपिक है। इन तीनों टॉपिक्स को हम इस ही लेक्चर में कवर करने वाले हैं, ठीक है ना, समझ गए आप लोग। चलिए तो भाई आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं पहले टॉपिक पे। तो सबसे पहले टॉपिक की हम शुरुआत करते हैं कि भाई संवैधानिक राजतंत्र क्या होता है, ठीक है ना। तो भाई देखो, किसी भी राज्य को चलाने के लिए, किसी भी शासन को चलाने के लिए वहां का जो राजा होता है वो क्या होता है, वहां का राजा जो होता है वो सर्वोच्च होता है, ठीक है ना। जो राजा होता है वहां का सर्वोच्च होता है। तो वही लिखा है, किसी राज्य की उस शासन प्रणाली को कहते हैं उस जिसमें सर्वोच्च शासक राजा होता है। अब सुनो, यहां पे थोड़ा सा ये जो शब्द है संवैधानिक राजतंत्र, इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब यहां पे क्या हुआ, यहां पे जो लोग थे बड़े परेशान थे, किससे, लुई सोलहवें से। अब इन्होंने डिमांड की, क्या डिमांड की कि भैया देखो ऐसा नियम आना चाहिए कि प्रॉपर क्या होना चाहिए, संविधान होना चाहिए, प्रॉपर संविधान होना चाहिए और भाई राजतंत्र भी होना चाहिए। यानी कि भाई जो राजा है इसका तो रूल रहेगा, ये राज करेगा हम पे, लेकिन ये चलेगा किसके हिसाब से, ये चलेगा संविधान के हिसाब से।
ठीक है ना। ये चलेगा किसके हिसाब से? संविधान के हिसाब से चलेगा। समझ में आ गया? इसे हम बोलते हैं संवैधानिक राजतंत्र, यानी कि जो राजा है वो रूल करेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, रूल करेगा, लेकिन भाई ऐसा नहीं है उसकी मर्जी चलेगी। वो क्या करेगा? वो चलेगा किसके हिसाब से? संविधान के हिसाब से। आज भी इंडिया की अगर मैं बात करूं, आज जो हमारा संविधान है वो भी ऐसा ही कुछ है। आज भी जो बड़े बड़े नेता वगैरह है ना, ये अपनी मन मर्जी से कुछ नहीं करते। आपने कभी सुना है कि किसी नेता ने अपना नियम बना लिया खुद का, उसे पास कर दिया? ना, पूरा सब सबको क्या मिलता है भाई? सबको चांस मिलता है कि भाई नियम बनना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए। भाई जो संसद आपने देखी होगी, इसमें क्या होता है, बड़ी बड़ी बहसें होती हैं, उसके बाद जाके क्या होता है, उसके बाद कोई भी नियम कानून बनाया जाता है, ठीक है ना। तो वैसा ही क्या था यहाँ पे, यहाँ पे फ्रांस की जनता जो थी वैसा ही कुछ चाहती थी। समझ में आ गया? चलिए, उसकी शक्तियां किसी संविधान का या कानून द्वारा सीमित होती हैं। समझ में आ गया ना? ये कोई भी संविधान होता है वो उसकी शक्तियां जो होती हैं उस पर क्या करता है, उस पर रोक लगाता है, सीमित हो जाती हैं। किसकी शक्तियां भाई? राजा की शक्तियां। चलिए, अब यहां पे क्या होता है, यहां पे तो ये सारी चीजें वैसे मैंने बता दी है, ये लिखा हुआ है तो ध्यान से पढ़ लेना, जो मैंने बोला है वही ये पूरा लिखा हुआ है, ठीक है ना। तो एक कोई भी ऐसा शासन प्रणाली होती है जिसमें क्या होता है, जिसमें सर्वोच्च तो राजा होता है, लेकिन वो अपनी मनमानी से नहीं चल पाता। वो किसके हिसाब से चलता है भाई? जो जनता होती है उसके हिसाब से चलता है, जो संविधान में लिखा हुआ है वो उसके हिसाब से चलता है, ठीक है। यही होता है भाई संवैधानिक राजतंत्र, ठीक है। अब चलो पढ़ते हैं आगे। अब होता क्या है, देखो, संविधान का मसौदा सन सत्रह सौ इक्यानवे में पूरा हो गया। मसौदा क्या होता है भाई? मसौदा का मतलब होता है एक फॉर्मेट, किसी भी चीज का लेखा जोखा किसी को बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं मसौदा। तो भाई जो संविधान था वो सत्रह सौ इक्यानवे में पूरा हो गया, यानी कि ऐसा ही कुछ देखने में होगा हमारा संविधान जो होगा, जो भी चीजें बनाई गई थी, ठीक है। चलिए फिर सत्ता को, अब यहां पे क्या हुआ, जैसे जैसे आपने पढ़ा होगा किसमें, जो आपकी नागरिक शास्त्र है उसमें आप पढ़ा होगा, जो हमारी गवर्नमेंट है, जो हमारी सरकार है, लोकतांत्रिक सरकार है, उस तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है। पहला क्या है भाई, विधायिका, दूसरा है कार्यपालिका और तीसरा है न्यायपालिका। तो ये जो कॉन्सेप्ट है भाई यहीं से तो आया है। अब भाई विधायिका क्या होता है, जो नियम बनाता है, जो नियम बनाता है, ठीक है। मैं बात करूं कार्यपालिका की, जो नियमों को, इसे इंग्लिश में बोलते हैं एग्जीक्यूटिव, इसे इंग्लिश में बोलते हैं एग्जीक्यूटिव, विधायिका को इंग्लिश में बोलते हैं लेजिस्लेचर और न्यायपालिका को इंग्लिश में बोलते हैं जुडिशरी, ठीक है ना। तो भाई विधायिका का काम क्या होता है, नियमों को बनाना, ठीक है। कार्यपालिका का काम क्या होता है, जो नियम बने हैं, जो नियम बने हैं उन्हें लागू करवाना, उन्हें लागू करवाना, ठीक है ना। और भाई, और न्यायपालिका का मतलब क्या होता है, न्यायपालिका का मतलब होता है जो कानूनों का, जो कानून का पालन नहीं करेगा, पालन नहीं करेगा उसे सजा देना, ठीक है ना। तो ये मैंने तीनों के काम बता दिए। तो यहां पे क्या हुआ, सत्ता को विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच में बांट दिया गया, ठीक है ना। चलिए, तो यहां पे क्या होगा, प्रॉपर भाई नियम बनाने वाले होंगे, नियमों को लागू करने वाले भी होंगे, और अगर उन नियमों को कोई तोड़ता है तो उन्हें सजा देने वाले भी होंगे। तो ये तीनों चीजें थी भाई, ठीक है ना। इस तरह से फ्रांस एक संवैधानिक राजतंत्र बन गया। तो फाइनली भाई तालियां हो जाओ। तो फाइनली क्या हुआ, जो फ्रांस था वो संवैधानिक राजतंत्र बन गया, ठीक है। अगर इस चैप्टर को आप कहानी की तरह पढ़ोगे ना बच्चा पार्टी, तो ये बहुत ही ज्यादा प्यारा चैप्टर है, तो इसे अच्छे से पढ़ना है, ठीक है ना, इसे अच्छे से पढ़ना है। ये थोड़ा सा इतना जरूरी नहीं था, बस थोड़ा समझाने के लिए लिख दिया था मैंने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां पे क्या हुआ भाई, और चीजें देखो। अब यहां पे जो मेन चीजें हैं वो देखो कि अब मेरा एक प्रश्न है आपसे कि भाई देखो, प्रश्न ये है कि भाई यहां पे जो अधिकार मिले, लोगों को अधिकार मिले, वो पर्याप्त थे। अब उस उन अधिकारों की मैं बात करके आपको बताऊंगा कि वो वो पर्याप्त थे या नहीं थे, कौन कौन से अधिकार दिए गए थे, कौन से फिल्टर डाल रखे थे भाई इन लोगों को अधिकार मिलेंगे, इन्हें अधिकार नहीं मिलेंगे। तो आप बोल सकोगे, एंड में आप पता है क्या बोलोगे, एंड में आप बोलोगे कि भाई देखो ये बस दिखावे की था, ये जो संवैधानिक राजतंत्र था ना वो क्या था, वो सिर्फ दिखावे का था। आप खुद ही बोलोगे, थोड़ा सा दिमाग लगाना, अभी मैं आपको बता रहा हूं और फिर आप बताओगे कि ये कैसा था, ठीक है। चलिए, जो लोग कम से कम तीन दिन का वेतन टैक्स के रूप में अदा करते हैं, अब इन्हें भाई हक किसे मिला, अब ये जो राइट था क्या करने का भाई, वोट डालने का अधिकार जो था वो किसे मिला? तो भाई जो लोग कम से कम तीन दिन का वेतन टैक्स के रूप में देते हैं, जो लोग टैक्स पे करते हैं, तीन दिन का जो वेतन है उतना बराबर का वो टैक्स देते हैं, उन लोगों को अधिकार था, उन्हें सक्रिय नागरिक की श्रेणी में रखा गया। भाई सक्रिय नागरिक कौन थे भाई, जो भाई पढ़े लिखे थे, ठीक है ना, जो साक्षर थे, उन्हें क्या बोला गया, उन्हें सक्रिय नागरिक बोला गया। ये जो टर्म है सक्रिय नागरिक, इसे याद रखना जरा, ये कौन थे भाई? तो भाई ये कम से कम तीन दिन का टैक्स दिया करते थे, जो पढ़े लिखे थे और जिसे कानूनी जिन्हें कानून के बारे में जानकारी थी, ठीक है ना, जो कानून के बारे में थोड़ा सा जानकारी रखते थे, उन्हें बोला गया सक्रिय नागरिक, ठीक है ना। और भाई यहां पे क्या हुआ, पच्चीस वर्ष से अधिक उम्र वाले ऐसे पुरुष ही सक्रिय नागरिक थे, समझ में आ गया। तो भाई यहां पे क्या हुआ, पच्चीस वर्ष से ऊपर के जो लोग थे, ठीक है, वही उन्हें ही सक्रिय नागरिक में मिलाया गया, ठीक है ना। यानी कि भाई पच्चीस वर्ष पच्चीस वर्ष से नीचे वाले जो भी लोग होंगे उन्हें नहीं माना जाएगा, उन्हें अधिकार ही नहीं होगा वोट डालने का। समझ में आया? पच्चीस वर्ष से नीचे के जो लोग होंगे, और इसमें औरतें भी शामिल थी, औरतें और बच्चे दोनों शामिल थे। समझ में आ गया? ऐसे पुरुषों को ही केवल मत देने का अधिकार था। समझ में आ गया? वोट डालने का अधिकार किसके पास था भाई? जो सक्रिय नागरिक थे। अब भाई सक्रिय नागरिक कौन है? जो 25 वर्ष वर्ष से ऊपर के हैं, और भाई जो क्या है, जिन्हें भाई जो पढ़े लिखे हैं, जिन्हें जो पढ़े लिखे हैं, जिन्हें थोड़ी बहुत कानून के बारे में नॉलेज है, वही सक्रिय नागरिक में आएंगे। समझ में आ गया? जल्दी बताओ, इतना समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं।
लगभग 30 लाख पुरुषों, महिलाओं, बच्चों और 25 वर्ष से कम उम्र के व्यक्ति को मत, आ, मत अधिकार प्राप्त नहीं था। अब हुआ क्या सुनो, अब जैसे इन्होंने अधिकार तो दे दिया, देखिए संवैधानिक राजतंत्र आ गया, अब क्या है वोटिंग सिस्टम भी शुरू हो गया, लोग मत डालेंगे अपने, आ, आप बोल सकते हो अपने प्रतिनिधि को चुनेंगे। लेकिन इसमें था क्या, ये आप बताना थोड़ा सा, ये अधिकार है या नहीं है, ये प्रॉपर अधिकार मिले हैं या नहीं मिले, आप बताना। अब मान लो तीस लाख जो लोग थे, तीस लाख से ज्यादा जो लोग थे वो क्या से थे, वो पच्चीस वर्ष से कम थे, या फिर वो महिलाएं थे, या फिर वो महिलाओं महिलाएं थे वो, या फिर वो बच्चे थे। अब तीस लाख जो लोग थे ये अछूते रह गए, मतलब ये पढ़े लिखे नहीं थे, या तो ये पढ़े लिखे नहीं थे, या फिर ये पच्चीस वर्ष से कम थे, या फिर ये महिलाएं थी, तो इन्हें तो अधिकार मिले ही नहीं ना। तो तीस लाख तो बहुत बड़ी आबादी होती है, फिर फायदे क्या हुआ? तो इसमें कुछ लोग ही शामिल थे। और भाई ऐसे लोगों को क्या बोला गया, अब ऐसे लोगों को यानी कि जो लोग पच्चीस वर्ष से कम है, जो लोग पढ़े लिखे नहीं है, उन्हें बोला गया निष्क्रिय नागरिक। ये याद रखना, देखा एक तो सक्रिय नागरिक और एक निष्क्रिय नागरिक। सक्रिय क्यों, कौन? जो पढ़ा लिखा है, जिसे कानून के बारे में नॉलेज है, जिसे वोट डालने का अधिकार है, वो हो गए सक्रिय। और भाई निष्क्रिय कौन है, तो इसमें औरतें, बच्चे, जो पच्चीस वर्ष से कम लोग हैं और जो पढ़े लिखे नहीं है, वो लोग इसमें आ जाते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ लो, निष्क्रिय नागरिक वे नागरिक हैं जो अनपढ़ हैं और उन्हें कानून और सरकार के बारे में कोई जानकारी नहीं है, ठीक है। तो ये ऐसे लोग थे निष्क्रिय लोग, जो पढ़े लिखे नहीं थे, इसमें औरतें भी आती थी। चलिए अब हुआ क्या, सक्रिय नागरिकों को निर्वाचन का चुनाव, सक्रिय नागरिकों को निर्वाचकों का चुनाव करना था। अब निर्वाचक कौन हो गए भाई, जिन्हें आप चुन रहे हो, जिन्हें आप चुन के कहां भेज रहे हो, नेशनल असेंबली में भेज रहे हो। सर ये नेशनल असेंबली क्या होती है? तो भाई देखो हमारे देश में क्या है, हमारे देश में संसद है ना, हमारे देश में संसद है, वहां कौन बैठते हैं, वहां जो लोग बैठते हैं वो कौन है भाई, उन्हें चुन के आप ही ने तो भेजा है ना। जो अठारह या अठारह वर्ष से ऊपर के जो लोग हैं वो उन्हें चुन के भेज रहे हैं। तो ऐसे ही सेम यहाँ पे क्या हुआ, जो सक्रिय नागरिक थे यानी कि जो पच्चीस वर्ष से ऊपर के थे, जो टैक्स पे किया करते थे और जो पढ़े लिखे थे, ऐसे लोग किन्हें चुनते थे भाई, अपने निर्वाचकों को चुना करते थे। और वो निर्वाचक कहां बैठते थे भाई, तो वो निर्वाचक नेशनल असेंबली में बैठा करते थे, ठीक है ना। तो यहां पे यही बात हो रही है, राजा और राजा के मंत्रियों को क्या बोलते हैं हम, इनके जो मंत्री हुआ करते थे, इन्हें अब कौन चुनेगा, इन्हें अब आम जनता, आम जनता चुनेगी। लेकिन अगर देखा जाए भाई ये प्रॉपर क्या नहीं है, ये प्रॉपर समानता नहीं है, इक्वालिटी तो नहीं है बिल्कुल भी। क्यों नहीं है भाई? क्योंकि भाई तीस लाख जो लोग थे वो तो चुनाव कर ही नहीं सकते, कुछ लोगों को ही अधिकार प्राप्त हुआ है इस चीज का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। राजा के पास मंत्रियों को चुनने का अधिकार था और वीटो पावर भी थी। अब यहां पे एक दिक्कत हो गई, ठीक है। अब यहां पे क्या था, जो राजा जी थे ना वो अपने मनपसंद मंत्रियों को ही चुन सकते थे। इस चीज का इनके पास क्या था, इस चीज के पास इनका वीटो था। वीटो पावर क्या होती है भाई, वीटो पावर होती है सुपर पावर। फॉर एग्जाम्पल मान लो पांच लोग हैं, ठीक है, पांच लोगों को किसी एक चीज पे निर्णय लेना है, उन पांच में मैं भी हूं। अब मेरे पास वीटो पावर है, इसका मतलब क्या हुआ, मान लो वो चार लोग राजी हैं और मैं राजी नहीं हूं और मैंने मना कर दिया, मैं नहीं कर रहा, तो वो फिर उन्हें उस चीज पे राजी होना पड़ेगा। तो ये किसके पास पावर थी, ये पावर थी वीटो पावर किसके पास थी, लुई सोलहवें के पास थी। तो भाई इन्होंने क्या किया भाई, अपने मनपसंद मंत्रियों को ही अपने, आप बोल सकते हो अपने मंत्रालय में रखा। तो ये तो ये तो फिर दिखावे दिखावटी हो गई ना, ये जो पूरी बनी थी बेसिकली, आप जो संवैधानिक राजतंत्र बना था, ये तो क्या हो गया, ये तो दिखावटी हो गया, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि भाई एट द एंड तो राजा के पास ही डिपेंड करता है सब कुछ, राजा पे ही डिपेंड करता है कि वो किसे अपने मंत्रालय में रखेगा। यहां पे जो राजा जी थे वो अपनी वीटो पावर इस्तेमाल कर सकते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हुआ क्या, राजा के पास मंत्रियों को चुनने का अधिकार था और वीटो पावर भी थी। चलिए, जो व्यक्ति उच्च करदाता की श्रेणी में आता था वही निर्वाचक और नेशनल असेंबली का सदस्य बन सकता था। ये तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं, ठीक है। और क्या है भाई, जीवन के अधिकार, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार, समानता का अधिकार, ये सारी जो चीजें थी आज को नैसर्गिक और अहरणीय अधिकार का दर्जा दिया गया। इन अधिकारों की रक्षा का दायित्व राज्य के पास था। किसके पास था भाई? राज्य के पास था। जितने भी जितने भी राज्य हैं, जितने भी राइट्स हैं, जितने भी राइट्स दिए गए थे, अधिकार दिए गए थे, किसे दिए गए थे भाई? तो ये आम जो जनता है उन्हें दिए गए थे, ठीक है। चलिए अब यहां पे एक भाई एक जो नया टॉपिक है वो शुरू हो जाता है, पुरुष और नागरिक अधिकार घोषणा, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या था बेसिकली, अब यहाँ पे 25 वर्ष के वर्ष से जो नीचे के लोग थे उन्हें वोट डालने का अधिकार नहीं था, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी थे जो 25 वर्ष से ऊपर के थे और जो अनपढ़ भी थे। अब इनके पास तो अधिकार नहीं था, वो पुरुष भी थे, उनके पास तो बिल्कुल भी अधिकार नहीं था। तो उसके बारे में थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं, ठीक है ना। तो उस समय फ्रांस के अधिकार लोग, अधिकतर लोग अशिक्षित थे, यानी कि क्या थे, अशिक्षित थे, समझ में आया, पढ़े लिखे नहीं थे। ज्यादातर जो लोग थे वो पढ़े लिखे बिल्कुल भी नहीं थे। मैंने बताया जैसा कि जो मध्यम वर्ग हुआ करता था वही पढ़ा लिखा हुआ करता था, ठीक है ना। इन अधिकारों को समझने के लिए प्रतीकों का सहारा लिया जाता था। तो भाई इनके जो जो भी अधिकार थे, कौन से अधिकारों की बात हो रही है, तो ये देखो ये वाले अधिकार जो मैंने बताए थे अभी, ठीक है ना, जो भी अधिकार की बात हो रही है यहाँ पे, थोड़ा सा रुक जाओ, चलिए ये जो अधिकारियों की बात हो रही है, ठीक है ना, अहरणीय, ठीक है, नैसर्गिक, ये जो अधिकार हैं बेसिकली इनके लिए प्रतीकों का इस्तेमाल किया, चिन्हों का इस्तेमाल किया जाता था कि हाँ ये तुम्हारा हक है, क्योंकि लोग पढ़े लिखे नहीं थे, उन्हें पढ़ना नहीं आता था, ठीक है। चलिए, ताकि अनपढ़ व्यक्ति भी उन्हें आसानी से समझ सके। तो ये जो अधिकार जितने भी मिले थे, किसमें मिले थे भाई, जो संविधान में मिले थे, उन्हें चिन्हों के द्वारा लोगों को बताया जाता था कि भैया देखो ये तुम्हारा अधिकार है, ठीक है, और तुम्हें पता होना चाहिए। तो उसके लिए लोग चिन्हों का इस्तेमाल करते थे, ठीक है। चलिए अब एक नया जो टॉपिक है वो पढ़ लेते हैं, राजतंत्र और राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना। भाई राजतंत्र मैंने बता दिया है, राजतंत्र क्या हो गया, जहां राजा का रूल होता है, और उन्मूलन का मतलब क्या होना, इसे हटाना। इसे क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है, उन्मूलन का मतलब होता है इसे हटाना, यानी कि राजतंत्र को हटा दिया और गणतंत्र की स्थापना की। तो इसके बाद गणतंत्र मतलब क्या, जहां पे रोज लोगों का रूल है, जहां पे लोग जो है अपना नेता चुन रहे हैं, इसे इंग्लिश में बोलते हैं रिपब्लिक, ठीक है ना। तो हम जल्दी कमेंट में बताओ हम अपना रिपब्लिक डे कब मनाते हैं, कमेंट में मेरे को आंसर चाहिए इसका, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं, क्रांति के फलस्वरूप राजा को गद्दी से हटा दिया गया, ठीक है। क्रांति हुई और राजा को भाई गद्दी से हटा दिया गया, ठीक है ना। एक गणतंत्र की स्थापना हुई, खूनी संघर्षों के दौरान चला। तो भाई बहुत सारे लोगों ने अपनी जान दी इसमें, बहुत सारे लोगों को मारा गया, उसके बाद जाके कहीं इन्हें क्या मिली, आजादी मिल पाई। अभी देखो कहानी खत्म नहीं हुई है, यहाँ पे बहुत सारे उतार चढ़ाव आएंगे, अभी तो आपने स्टोरी स्टार्ट हुई है, अभी कहानी बहुत लंबी जाएगी। आपको लग रहा होगा सब कुछ सही हो गया है भाई, राजा को हटा दिया है, राजा के पास पावर नहीं बची है, तो अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, ठीक है ना। चलिए, फ्रांस में <clears throat> जो कुछ हो रहा था उससे आसपास के देशों का राजा डरे हुए थे। अब हुआ क्या सुनो, अब होता है ना कि संगति का असर जो होता है बहुत बड़ी चीज है। मान लो फ्रांस है, फ्रांस में जो भी कुछ हो रहा था तो उसके आसपास के जो देश थे, ऑस्ट्रिया वगैरह हो गया, जो भी पड़ोसी देश थे, वो काफी डरे हुए थे। क्यों डरे हुए थे कि भाई उनके देशों में भी राजा थे, ठीक है, उनके देशों में भी जो राजा रजवाड़े थे वो रूल कर रहे थे। अब उन्हें डर लगा कहीं ऐसा हमारे देश में ना हो जाए, जो जनता वहां मांग कर रही है कहीं हमारे देश में ना मांग करने लगे। और ऐसा हुआ भी, थोड़े दिन बाद आप देखोगे ऐसा हर जगह होगा। तो यहाँ पे इस वजह से जो आस आसपास के जो राजा थे वो काफी डरे हुए थे फ्रांस से, ठीक है। चलिए फिर होता क्या है, लुई सोलहवां पड़ोसी राजाओं से साठ गांठ कर कर रहा था ताकि लोगों की लोगों को दबाया जा सके। अब भाई देखो होता क्या है, देखो कोई कौन क्यों चाहेगा कि भाई उसकी जो पावर है वो छिन जाए उससे। तो यहाँ लुई जो सोलहवें थे इन्हें काफी डर लगा हुआ था कि यार हमारी पावर तो छिन गई है, मैं तो राजा हूं ही नहीं, अब लोग राजा मानते ही नहीं है मेरे अब, ठीक है ना। तो इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, जो 16 पड़ोसी राजा थे उनसे साठ गांठ बांधनी शुरू कर दी, उनसे बात करनी शुरू कर दी कि भाई ये जो हमारे देश में हो रहा है ना इसे दबाना पड़ेगा, ये जो विद्रोह हो रहा है, क्योंकि अगर आपने हमारी मदद नहीं की ना तो आपके देश में भी ऐसा होने लगेगा, ठीक है। खरबूजे को देख के खरबूजा रंग बदलता है। तो ये सारी चीज जो बातें हैं वो लुई सोलहवें ने आसपास के जो पड़ोसी राजा थे उनसे कही, ठीक है। चलिए अब यहां पे क्या हुआ, यहां पे <clears throat> हुआ क्या, सत्रह सौ बानवे अप्रैल महीने की बात है। यहां पे जो नेशनल असेंबली थी, ठीक है ना, नेशनल असेंबली कौन थी भाई, ध्यान करो, नेशनल असेंबली में कौन थे भाई, मैंने बताया था आपको, जहां पे जो लोग आए थे चुन के वो किसने भेजे थे, वो किसने भेजे थे जल्दी बताओ, कमेंट में बताओगे। जो नेशनल असेंबली थी लोगों को चुन के किसने भेजा था, जो भाई लोग थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, सक्रिय लोगों ने चुन के जिन्हें भेजा था, इन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने प्रूशिया और ऑस्ट्रिया के खिलाफ एक युद्ध छेड़ दिया। समझ में आया, ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ध्यान से पढ़ना, ऑस्ट्रेलिया अलग है, ऑस्ट्रिया अलग है। तो ऑस्ट्रिया कहाँ है, यूरोप में है, और ऑस्ट्रेलिया तो एक अलग महाद्वीप है। तो यहाँ पे ऑस्ट्रिया और प्रूशिया के खिलाफ युद्ध की घोषणा कर दी किसने, नेशनल असेंबली में। अब युद्ध क्यों हुआ, कैसे हुआ, वो सब बात की बात है। अब यहां पे क्या होता है सुनो, उस युद्ध में हजारों स्वयंसेवी सेना में भर्ती हो गए। अब यहां पे क्या हुआ, यहां पे जो हजारों लोग थे जो अपने देश से प्रेम करते थे उन्हें सेना में भर्ती किया गया। युद्ध के लिए रवाना होते समय वे रोजर डी लाई द्वारा लिखी कविता मार्सले को गाते हैं। अब ये बाद में क्या, जो मार्सले सॉन्ग है ये बाद में नेशनल सॉन्ग भी बनेगा इनका, नेशनल एंथम भी बनेगा इनका, ठीक है ना। चलिए, जिसका नाम बाद में मार्सलेस हो गया, ठीक है। यह गीत आज फ्रांस का राष्ट्रगान है। तो ये जो आप देख रहे हो ना, ये जो पूरा जो लिखा है ये क्या है आज के समय, ये फ्रांस का क्या है, राष्ट्रगान है भाई, राष्ट्रगान है फ्रांस का आज की। तो भाई यहाँ हुआ क्या था, तो पहली बार कब गाया था इसे भाई, तो यह पहली बार गाया था मार्सले में जब किसके, जब युद्ध लड़ रहा था किसके खिलाफ, जब ये लोग युद्ध लड़ रहे थे ऑस्ट्रिया और प्रूशिया के खिलाफ, तब ये लोगों ने, जो इनके लोग थे वो इन्होंने गाया था। समझ में आया? इसे इसे लिखा किसने था? तो इसकी जो कविता है लिखी थी वे रोजेट ने। ये कविता किसने लिखी थी? वे रोजेट ने कविता लिखी थी और लोगों ने इसे गाया था। इसका नाम क्या था? इसका नाम था मार्शले। तो ये जो प्रश्न अच्छा खासा बन जाता है इस पे, तो ये याद रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसे फाइव स्टार रेटिंग दे दो थोड़ी सी, ठीक है ना। चलिए, और मार्शले एक जगह का नाम था बेसिकली, ठीक है ना। मार्शले जगह का नाम था, तो जगह के नाम पे ही राष्ट्रगान रख दिया गया। मार्शलेस बाद में इसका नाम पड़ा और मार्शले एक जगह का नाम था फ्रांस में, ठीक है। तो इतनी सारी चीजें क्लियर हुई। तो आप देख रहे हो यहाँ पे साथ के साथ लोगों के अंदर राष्ट्रवाद भी, ठीक है, जाग रहा था, ठीक है ना। चलिए, अब क्या हुआ, युद्ध में फ्रांस को भारी नुकसान हुआ, जिससे लोगों को अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। अब देखो जब युद्ध होता है ना तो नुकसान चाहे जीते कोई भी, नुकसान दोनों तरफ से होता है, ठीक है। तो यहां पे क्या हुआ, लोगों को भारी नुकसान चुकाना पड़ा, ठीक है ना। कई लोगों को लगता था कि सत्रह सौ इक्यानवे के संविधान के केवल अमीर लोगों को सत्ता दी गई है। अब यहां पे कई लोग जो थे उन्हें ऐसा लगता था कि भाई देखो सत्रह सौ इक्यानवे में जो भी भाई संविधान बना है ना तो वो दिखावटी है, उसका कुछ फायदा नहीं है। तो सच में ऐसा था? क्यों था? क्यों भाई देखो जितने भी गरीब लोग थे उनके पास तो कोई अधिकार ही नहीं था भाई, उन्हें वोट डालने का तो अधिकार ही नहीं था क्योंकि वो अनपढ़ हैं। जितने भी वोट जो टैक्स पे करते हैं, ठीक है, इंडिया में भी तो था ना ऐसा, जब भाई इंडिया अंग्रेजों के अधीन था तो जब कुछ पढ़े लिखे लोग थे उन्हें ही सिर्फ वोट डालने का अधिकार था। लेकिन यहां पे क्या हुआ, यहां पे कुछ लोगों को लगता था कि जितने भी अमीर लोग हैं ना उन्हें ही सिर्फ अधिकार है किसमें, संविधान में, ठीक है। चलिए, अब यहां पे क्या हुआ, जैकोबियन क्लब सबसे सफल क्लब था। अब यहां पे क्या हुआ, ये जो जैकोबियन क्लब था ना ये आ गया एग्जिस्टेंस में। अब यहां पे इसकी कहानी शुरू हो जाती है। जैकोबियन क्लब क्या था इसे हम और अच्छे से जानेंगे, ठीक है ना। तो भाई यहां पे जब जब ये जंग चल रही थी, ठीक है ना, जब ये क्या चल रहा था, जब ये सैलाब आया हुआ था किसका भाई, क्रांति का, तो यहाँ पे जो जैकोबियन क्लब था इसका बहुत बड़ा रोल था। इसमें कौन लोग थे भाई, तो इसमें जो आप बोल सकते हो जो दुकानदार हो गए, वर्कर्स वगैरह हो गए, तो वो इसका पार्ट थे, जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, ठीक है ना, जो ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे वो इस क्लब का पार्ट थे। और इस क्लब ने भी काफी बढ़ चढ़ के सपोर्ट किया ऐसे लोगों को। कैसे लोगों को भाई, जो सबसे ज्यादा थे, ठीक है ना, जो सबसे ज्यादा, जो सबसे ज्यादा गरीब थे उन लोगों को सबसे ज्यादा सपोर्ट किया, ठीक है। और यहां पर हाँ अब बात है कि भाई जैकोबिन क्लब किसके नाम पर रखा था, तो भाई एक सेंट थे, इसका नाम था जैकेब, ठीक है ना, जैकब के कन्वेंट करके नाम था इनका, इनके नाम पे ये जो क्लब था इसका नाम रखा गया था। तो ये नाम भी याद रख लेना, जैकोबिन क्लब था, ठीक है ना, किसके नाम पर रखा गया था, तो सेंट जैकेब, ठीक है, जैकब कॉन्वेंट करके इनका नाम था, एक सेंट थे, उनके नाम पे ये जो क्लब का नाम है वो पड़ा था। समझ में आ गया, ठीक है। चलिए अब ये अगर इसकी मैं बात करूं क्लब की सक्रिय कब होता है, तो भाई ये सत्रह सौ तिरानवे से सत्रह सौ पचानवे तक ये सक्रिय रहता है, दो साल तक ये काफी सक्रिय रहता है। और यहाँ पे जो छोटे तबके वाले जो लोग होते हैं इन्हें काफी बढ़ चढ़ के ये सपोर्ट करता है, ठीक है ना। चलिए, तो जैकोबियन के नेता का नाम था भाई, ये बहुत बड़े नेता थे भाई, बहुत ही क्रूअल भी थे, काफी क्रूअल थे इनके भाई। इनके टाइम पीरियड में तो क्या हुआ भाई, तरखाट मच गया भाई, लाखों लाखों लोग, कम से कम बीस हजार लोगों को कहां चला दिया, गिलोटाइन जो होता था, ठीक है, गिलोटाइन अभी बताऊंगा, इसके बारे में भी बताऊंगा मैं आपको, वहां पे सूली पे लटका दिया गया, गले काट देते थे ये तो, ठीक है ना, जिसमें भी शक हुआ कि भाई ये ठीक है ना, इनके खिलाफ बोल रहा है तो उसे मरवा दिया करते थे। तो यहाँ पे कौन थे भाई, जैकोबिन क्लब के नेता का नाम क्या था, तो मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर, इनका नाम याद रखना, ठीक है ना, मैक्सिमिलियन रॉबेस्पियर। ये कौन थे भाई, ये नेता थे, जैकोबिन क्लब को लीड कर रहे थे, ठीक है ना, ऐसे कुछ दिखते थे। जैकोबिन में समाज के हर वर्ग के लोग थे, समझ में आ गए। तो भाई ये लोग ऐसे थे कि भाई समाज के हर वर्ग के लोगों का साथ देते थे भाई, चाहे वो वर्कर हो, चाहे वो अनपढ़ हो, पढ़ा लिखा हो, तो हर वर्ग के लोगों को ये क्या देते थे, ये <clears throat> इनवाइट करते थे, जैसे कि महिलाएं, छोटे किसान, मजदूर और दस्तकार। समझ में आ गया भाई, इन्होंने महिलाओं को भी अपने क्लब में जोड़ लिया। समझ, मतलब सोच रहे हो, इसमें महिलाएं, अभी तक महिलाओं को राइट नहीं मिले थे, तो महिलाओं को भी इन्होंने अपने साथ में जोड़ा। छोटे किसान हो गए, मजदूर हो गए, यानी कि ज्यादातर ऐसा जो तबका जो पढ़ा लिखा नहीं था, ठीक है ना। जैकोबिन के सदस्यों ने गोदी मजदूरों की तरह, ठीक है ना, <clears throat> धारीदार लंबी पतलून पहनने का निर्णय लिया ताकि वे फैशनेबल लोगों से अलग दिखें। समझ में आया? तो इनकी एक ड्रेस भी थी, इनकी एक अलग ड्रेस थी। कैसी ड्रेस थी भाई? तो ये धारीदार लंबी पतलून पहना करते थे, तो ये अलग से ही पता चल जाते थे और ये अपने आप को अलग दिखाना चाहते थे, ठीक है ना। जो फैशनेबल लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, उनसे थोड़ा सा अलग दिखाना चाहते थे, तो इनका अलग ही क्या था, एक ड्रेस कोड था जो पहना करते थे, ठीक है। चलिए, कुछ ऐसा दिखता था, ये देखो, ठीक है ना, धारीदार, ये धारीदार दिख रही है ना आपको, लंबी सी पतलून जो दिख रही है, कुछ ऐसी दिखा करती थी। चलिए, अब क्या हुआ, देखो जैकोबिन के लोग एक लाल टोपी भी पहनते थे जिस <clears throat> जिसे आजादी का प्रतीक माना जाता था। अब देखो ये भी शायद लाल टोपी पहना है नहीं पहना, हाँ ये देखो ये लाल टोपी पहना है ना, तो ये लोग <clears throat> लाल टोपी पहना करते थे। इसे क्या माना जाता था, इसे आजादी का प्रतीक माना जाता था, ठीक है ना। महिलाओं की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे इनके कोई खास पोशाक पहनने की इन्हें अनुमति बिल्कुल भी नहीं थी, ठीक है ना। महिलाओं के लिए ऐसा कुछ भी नहीं था। तो मैंने बताया ना, महिलाओं को बहुत बाद में हक मिला है, महिलाओं को तो बहुत बाद में हक मिला है, तो इन्हें तो पहनने की इतना परमिशन नहीं था। सत्रह सौ बानवे की गर्मियों में जैकोबियन के लोगों ने, ठीक है ना, ट्यूलेरियो के महल पर धावा बोल दिया। भाई ये ट्यूलेरियर कौन था भाई, तो ये एक कमांडर था, उसके महल पे धावा बोल दिया और इसे मार दिया, ठीक है ना। चलिए, उसके बाद चुनाव हुए और एक नई असेंबली का गठन हुआ, जिसका नाम क्या रखा गया, जिसका नाम कन्वेंशन रखा गया, ठीक है, जिसका नाम क्या रखा गया, जिसका नाम कन्वेंशन रखा गया। थोड़ा सा रुक जाओ बच्चा, थोड़ा सा रुक जाओ, ठीक है। चलो सुनो, यहां पे क्या हुआ, ट्यूलियर, हाँ थोड़ा सा करेक्ट करूंगा मैं, ट्यूलियर एक आ, महल का नाम था, ठीक है ना, थोड़ा सा रुक जाओ थोड़ा सा। चलिए, तो सत्रह सौ बानवे की गर्मियों में जैकोबियन के लोगों ने ट्यूलेरिया के महल पर हमला कर दिया। महल का नाम है, ठीक है ना, मैंने <laughs> कमांडर का नाम बता दिया, sorry I am really sorry. ये ट्यूलेरियर क्या है, महल का नाम है, इस, इस पे हमला कर दिया, ठीक है ना। चलिए, इसमें होता क्या है, राजा को कई घंटों के लिए बंदी बनाए रखा। इस आक्रमण में राजा का अधिकतर जो गार्ड थे वो मारे गए। तो भाई राजा को बंदी बना लिया। अब इसमें कौन रहता था? इस महल में, ट्विलरी के महल में कौन रहता था? राजा जी रहा करते थे। अब इन्हें बंदी बना लिया गया, ठीक है ना, और इनके जितने भी सिपाही वगैरह थे, गार्ड जो थे, इन्हें मार दिया गया, ठीक है। चलिए फिर क्या हुआ, उसके बाद क्या होता है भाई, फाइनली क्या होता है, एक नई असेंबली का गठन होता है, ठीक है ना। नेशनल असेंबली का पहले गठन हुआ था, फिर उसके बाद क्या हुआ, एक नई असेंबली का गठन होता है। इसका नाम क्या रखा गया, जिसका नाम रखा गया कन्वेंशन, ठीक है, कन्वेंशन नाम रखा गया इसका। फिर क्या होता है, उस चुनाव में 21 वर्ष से अधिक आयु वाले हर पुरुष को वोट देने का अधिकार मिला। 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे को राजतंत्र को समाप्त कर दिया गया, ठीक है। अब हुआ क्या, देखो यहां पे पहले क्या था, पहले 25 वर्ष, वर्ष या फिर उससे ज्यादा के जो लोग थे उन्हें वोटिंग का राइट था, लेकिन उसमें भी कई कंडीशन थी, तुम पढ़े लिखे होने चाहिए, तुम्हारे पास ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। लेकिन भाई इन्होंने क्या किया, इन्होंने 21 वर्ष से जो अधिक जो आयु वाले लोग थे, ठीक है ना, उसे वोट डालने का अधिकार दिया, ठीक है ना। और फाइनली 17 सितंबर उन्नीस सत्रह सौ बानवे में जो राजतंत्र था, यानी कि जो राजा की मोनार्की थी, इसका अंत हो गया, ठीक है। चलिए, और फ्रांस को एक गणतंत्र जो देश है उसे घोषित कर दिया। फ्रांस को एक जो गणतंत्र देश है वो घोषित कर दिया गया। गणतंत्र मतलब रिपब्लिक, ठीक है ना, एक पूरा आप बोल सकते हो स्वतंत्र देश जहां पे जो लोग हैं उनके पास पूरा अधिकार है अपने नेता को चुनने का। चलिए अब क्या हुआ भाई, अब यहां पे देखो हुआ क्या, वही है ना कि एक वो एक होता है ना कि आप जैसा कर्म कर्म करोगे वैसा ही भरोगे। तो यहाँ पे जो लुई सोलहवें थे, ठीक है, और उनकी जो बीवी थी मैरी एंटोने, इन्हें क्या किया गया, इन पे मुकदमा चलाया गया। इन पे ऐसे आरोप लगे थे कि इन्होंने अपने देश के साथ गद्दारी की है। तो कौन सी गद्दारी की है, तो मैंने आपको बताया था ना, इन्होंने अपने पड़ोसी देश के साथ ठीक मिलके क्या किया था, साठ गांठ रची थी, क्या करने की, तख्ता पलट करने की। तो भाई इन पे ऐसे आरोप लगे। फिर क्या होता है, फाइनली इन्हें लटका दिया जाता है, ठीक है ना। इन्हें क्या लटका दिया जाता है, भारी भारी भीड़ के सामने इन्हें गेलोटाइन एक डिवाइस होती थी, ठीक है ना, उस पर क्या कर दिया जाता है, इस पर इनका गला काट दिया जाता है, इन्हें इन, इनका गला काट दिया जाता है। और इनकी जो बीवी होती है, नाम क्या होता है, मैरी एंटोने, ठीक है, इन दोनों को बंदी बना के इन दोनों का गला काट दिया जाता है, गिलोटाइन कर दिया जाता है, ठीक है। तो यहां पे ये क्या हुआ, यहाँ पे हैप्पी एंडिंग हो गई। अब तो आप कहोगे यार वाह हैप्पी एंडिंग हो गई, अब तो राजा भी मर गया, जो डेस्पोटिक रूलर था वो भी मर गया। तो कहानी यहाँ पे खत्म नहीं हुई है बच्चों, अभी कहानी बहुत बाकी है। अभी भाई जो रॉबेस्पियर है ना, अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत हीरो हैं, बहुत बड़े हीरो हैं, लेकिन यही विलन, यही सबसे बड़े विलन निकलते हैं, ठीक है ना। अब कैसे निकलते हैं वो हम अगली क्लास में जानेंगे। फिलहाल इतना जान लो कि भाई देखो यहाँ पे क्या हुआ, जो राजा थे उन्हें लटका दिया जाता है, उनकी बीवी जो होती है उन्हें भी लटका दिया जाता है, ठीक है ना। और प्लेस का नाम क्या होता है, प्लेस डी ला कॉनकॉर्ड, ठीक है ना। इस जगह पे इन्हें, इन दोनों को, इनके दोनों के गले काट दिए जाते हैं, ठीक है ना। चलिए तो भाई अब देख लेते हैं हमने पढ़ा क्या क्या है। हमने तीन जो टॉपिक्स है वो कंप्लीट किए हैं। एक है संवैधानिक राजतंत्र, यानी कि भाई एक ऐसा राजतंत्र जहां पे संविधान भी हो और राजा भी राज करे, यानी कि भाई जो राजा होगा वो संविधान के हिसाब से चलेगा, ठीक है ना। पुलिस और नागरिक अधिकार, यहाँ पे हमने किसकी बात की, यहाँ पे भाई हमने बात की भाई जो पच्चीस या पच्चीस वर्ष से ऊपर के लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, उनके पास ही वोट डालने का अधिकार था, औरतों बच्चों के पास या फिर अनपढ़ लोगों के पास कोई अधिकार नहीं था, ठीक है ना। निष्क्रिय और सक्रिय, ये दोनों कॉन्सेप्ट बताए थे, अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। और हमने बात की, फिर हमने बात की राजतंत्र का उन्मूलन और गणतंत्र की स्थापना। तो भाई जो राजतंत्र है उसे हटाया कैसे गया और गणतंत्र की स्थापना कैसे हुई, और इसमें जैकोबियन जो क्लब है इसका रोल क्या है, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया, ठीक है ना। तो भाई इतनी सारी चीजें हमने पढ़ ली हैं इस पूरे लेक्चर में। और भाई क्या करेंगे, मैं कोशिश करूंगा अगले लेक्चर तक इस पूरे चैप्टर को खत्म करूं, कोशिश करूंगा, ठीक है ना। चलिए तो अगले लेक्चर में क्या करेंगे, हम आतंक के राज के बारे में बात करेंगे और फिर डायरेक्टरी की बात करेंगे, ठीक है ना, डायरेक्टरी शामिल फ्रांस, ठीक है, शासित, शासित फ्रांस, आतंक के राज की बात करेंगे और डायरेक्टरी शासित फ्रांस के बारे में बात करेंगे, ठीक है, डायरेक्टरी क्या थी, ठीक है ना, ये इन सारी चीजों के बारे में हम अगले चैप्टर में बात करने वाले हैं, ठीक है ना। I hope आपको ये जो पूरा लेक्चर है समझ में आया होगा। अब क्या करेंगे, हम अगली क्लास में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। और अगर लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, और भाई अगर नए हो तो सब्सक्राइब भी करो। और अगर आपने पिछले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो प्लीज एक बार वो भी देख लो, ठीक है ना। चलिए तो मिलेंगे अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Good bye, take care.